Pickup truck देश दुनिया में धूम मचा रहे साउथ कोरियन ऑटोमोबाइल ब्रांड ने एक बड़ी घोषणा की है। जी हां, किया मोटर्स ने सी सेगमेंट Pickup Truck में एंट्री मारने की घोषणा करने के साथ ही इस सेगमेंट के पहले प्रोडक्ट का नाम भी अनाउंस कर दिया है। ऐसे में आप सोच रहे होंगे कि आखिरकार किया का Pickup Truck किस नाम से आएगा, तो बता दें कि इसका नाम तस्मान होगा। ऑस्ट्रेलिया के साउदर्नमोस्ट आइलैंड तस्मानिया के नाम से प्रभावित होकर Kia Tasman का नाम रखा गया है। किया मोटर्स के पहले Pickup Truck को कोरिया, ऑस्ट्रेलिया और अफ्रीका के साथ ही मिडल ईस्ट देशों में अगले साल लॉन्च करने की तैयारी में है। भारत में जिस तरह के लाइफस्टाइल Pickup Truck की डिमांड बढ़ रही है, उसे देखते हुए निकट भविष्य में Kia Tasman को भारतीय बाजार में भी पेश किया जा सकता है। भारत में टोयोटा किर्लोस्कर मोटर और इसुजू जैसी कंपनियों के Pickup Truck काफ़ी पॉपुलर है और अगर Kia Tasman यहाँ लॉन्च होती है तो इसका मुकाबला इन्हीं कंपनियों से होगा। किया मोटर्स की माने तो कंपनी के पहले लाइफस्टाइल Pickup Truck तस्मान को डायमेनिक चौबीस बटा सात लाइफस्टाइल के लिए सुटेबल कंपेनियन के रूप में पेश किया जाएगा। तस्मान को एडवेंचर, पावर, फीचर लोडेड और गुड लुकिंग लाइफस्टाइल Pickup के रूप में पेश किया जाएगा। आपको बता दें कि दुनियाभर के बाजारों में Pickup Truck की मांग तेजी से बढ़ रही है और इनमें अमेरिका के साथ ही ऑस्ट्रेलिया भी बड़ा बाजार बन गया है। किया मोटर्स ऑस्ट्रेलियाई कस्टमर की जरूरतों को ध्यान में रखते हुए तस्मान को सबसे पहले वहां लॉन्च कर सकती है। वीडियो और वेबसाइट के जरिए ग्राहकों की प्रतिक्रिया जानने की भी कोशिश हो रही है। फिलहाल आपको बता दें कि किया मोटर्स भारतीय बाजार में एसयूवी और सात सीटर एमपीवी सेगमेंट में अच्छी गाड़ियां बेचती है, जिनमें टॉप सेलिंग सेल्टॉस और सोनेट के साथ ही कैरेंस भी है। प्रीमियम इलेक्ट्रिक एसयूवी सेगमेंट में किया ईवी छह है।